बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ आलू कतली सेनविच बनाने का तरीका। तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें। तो आइए हम आपको बनाना बताते हैं। सबसे पहले हमने कुकर लेना है, इसके अंदर एक छोटा चम्मच ऑयल ऐड करेंगे, एक चौथाई जीरा ऐड करके तड़काएँगे। जब जीरा तड़कने लगे तो हम इसको अंदर आलू ऐड करेंगे। आलू को मैंने पतले पतले काट लिए हैं, अच्छे से वॉश भी कर लिए हैं। अब इसके अंदर डाल देंगे। इसके साथ ही एक कटा हुआ टमाटर, एक हरी मिर्च ऐड करेंगे। इनको भी बारीक चॉप किया है मैंने। सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। उसके बाद हमें एक चौथाई हल्दी पाउडर ऐड करना है। एक चौथ आधा छोटा चम्मच नमक ऐड करेंगे। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही ऐड कीजिएगा। इसके साथ ही मैं मसाला लूँगी। अगर आपके पास जो भी मसाला हो वो ऐड कर सकते हैं। मैं इसके अंदर मैगी मसाला ऐड करूँगी। सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और एक कप पानी ऐड करके इसकी एक सीटी आने तक इसको पकाएंगे। तो ये देखिए हमारी बनके तैयार हो गई है फीलिंग। अब हमें क्या करना है, इसके अंदर मैं इसके अंदर एक कच्चा प्याज ऐड करूँगी, बारीक चॉप किया हुआ। इसके साथ ही मैं ऐड करूँगी धनिया की पत्तियाँ। सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको अच्छे से मैश कर लेंगे। ये देखिए मैंने इसके अंदर ज़्यादा ऑयल ऐड नहीं किया, इसके अंदर बिल्कुल भी ज़्यादा ऑयल ऐड नहीं करना है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो हमने इसको मिक्स कर लिया है। अब हम एक ब्रेड लेंगे, ब्रेड के ऊपर हम टमाटो सॉस लगाएंगे। आप चाहे तो इसके ऊपर शेजवान सॉस लगा सकते हैं, पिज़्ज़ा सॉस लगा सकते हैं, पर मैंने आपको बोला मैं नॉर्मली बनाऊंगी तो मैं इस तरीके से बता रही हूँ। सबको अच्छे से फैला देंगे इस तरीके से। अब हम क्या करेंगे, एक ब्रेड और लेंगे, इसके ऊपर भी हम टमाटो सॉस लगा देंगे। इसको भी अच्छे से फैला देंगे। अब हम इसके ऊपर इसको लगा देंगे इस तरीके से और इसको हल्के हल्के हाथों से अच्छे से दबा देंगे। उसके बाद हमें क्या करना है, इसको फ्राई करना है। तो ये देखिए मैंने इनको दोनों को बना लिया है। अब हम इनको फ्राई करेंगे। तो मैंने इसके ऊपर हल्का सा ऑयल लगाया है, इसके ऊपर मैंने ये रख दिया है।
जब ये एक तरफ़ से होने लग जाए तो हम इसको पलट देंगे। हमें गैस को लो फ्लेम पर रखना है और हल्का सा ऑयल और ऐड करेंगे। इसमें ज़्यादा ऑयल की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो ये देखिए बनके तैयार हो गया है। अब हम इसको बाहर निकाल देंगे। तो देखिए हमारा सैंडविच कितना अच्छा बनके तैयार हुआ है। ये मैं दूसरा वाला भी इसी तरीके से फ्राई कर रही हूँ। तो ये देखिए हमारा सैंडविच बनके तैयार है। अब हम इसको काट लेंगे। आप चाहे तो इसको काट के भी ऐसे फ्राई कर सकते हैं। तो इसे करना आसान होगा, इसलिए मैंने आपको ये तरीका बताया है। तो ये हमारी सैंडविच की रेसिपी आपको कैसे लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। तो तैयार है सैंडविच, आलू कतली सेनविच बनके तैयार है। इसके साथ ही मैं टमाटो सॉस ऐड कर रही हूँ। तो मिलते हैं अगली वीडियो पे, ऐसे ही साथ जुड़े रहना।